कटिहार में एक महिला डॉक्टर पर प्रसफ की दौरान मरीज की किड़नी निकालने का संसनी खेज मामला सामने आया है इधर पीड़ता की परीजनों की शिकायत के बाद कटिहार स्वास्ते महकमे में हर कंप मच किया और पूरे मामले पर जांश का आदेश दे दिया किया ये आरोप नगर्थाना शेतर के विनोतपुर महला की चर्चित नर्सिंग होम संजीवनी के डॉक्टर नीला मनीश पर लगा है आरोप है कि प्रसव के दौरान लता चकरवर्ती की दोनों किड्नी सलामत थी लेकिन प्रसव के कई महीने बाद जब पेट दर्द की शिकायत हुई तो डॉक्टर के ही कहने पर उनका अल्ट्रा साउंड करवाय गया उस रिपोर्ट में उनके एक किड्नी नहीं होने की बात कही ज़ा रही है इसलिए उन लोगों का शक है कि प्रसव के दौरान ही उनकी किड्नी निकाल ले गई है कि समस्य यह है कि मेरे पत्नी गर्वपती थी और मैं डॉक्टर निलम मनिस के यहां इनको टीटमेंट करा रहा था तो डेलिवरी से पहले उनका किड्नी ए अल्ट्रा साउंड रिपोर्ट में उनका किड्नी सोग कर रहा था पहले लिए और डेलिवरी के बाद जब समस्या उनके साथ पुना हुआ फिर मैं उनके पास गया उनके बात किया तो वह अल्ट्रा साउंड लिखे और जब近 कया गई जगह पे एल्ट्रसूं कराया और वहना सा sama के नहीं है पूझ है अब क्या करते आपम पॉट्रसूं करी तो इस Eden थerem के अधिर का काम है हाला कि गाइनकोलोजिस्ट नीला मनीश ने इसे उन्हें बेवजय बदनाम करने का आरोप लगाया है परिवार उनसे रुपिया एटने के लिए इस तरह से बदनाम कर रहा है सिविल सर्जन बियन पांडे ने कहा कि पूरे मामले पर जांच टीम गठित कर दी कई है और जांच रिपोर्ट आने के बाद ही मामलस सामने आएगा कि हमारे रेडियोलोजिस्ट को अभी कुरोना हो गया है इक वाले टाइम में हैं यह उनसे प्रात नहीं हो सका है आज आते हैं तो उस प्रिप्लेट से हम लोग एक्सपार्ट उपियें के साथ इसका अंतु निश्करस पर हमारी टीम पहुंच है कोई मनीश मिसाज मनीश करते हैं क्या करवाई रोगी अगर साभी को जाता है विभाब क्या करवाई करें इस करवाई को तो इस पर कोई कर एक तो यह जिस्टी प्रहम दस्टा दिखाई भी पर रहा है कि ऐसी कोई बातिस में है फिलहाल आरोपी डॉक्टर अपरिवार परिवार पर मानहाने का केस करने की बात कह रहे है आरोपो के बात स्वास्ते महकमे ने इस पर जाच के आदेश दे दिये है कटिहार से रितेश रंजन की रिपोर्ट